हेलो इंडियन्स वाट्स आप वेलकम तू अनेधर एपिसोड आफ नॉइड एक्सेंशन सीरीज आज के इस एपिसोड में मैं आपको दिखाऊंगा कामाख्या विलास आपने लास्ट एपिसोड में दिखा था मैंने आपको दिखाया था किंग्सन ग्रीन विलास जो नॉइड एक्सेंशन में है जहां पर अफॉर्डिबल हाउसिंग आप कह सकते हैं आचली में एक्जिस्ट करती है अभी भी आपको 3BHK का एक इंडिपेंडेंट विला नॉइड एक्सेंशन में अभी भी मिल जाएगा एक फ्लाट के रेट पे तो मैं कोई रियल्टर नहीं हूँ और नाहीं कोई ब्रोकर हूँ और नाहीं ये कोई प्रमोशनल वीडियो है अगर आपको इस प्रजेक्ट से संबंदित कोई भी जानकारी चाहिए तो नीचे मैं बिल्डर का नंबर मेंशन कर दूँगा अब डायरेक्टली उनसे बात कर सकते हैं कामाख्या विलास भी परता है नौईडा एक्स्टेंशन सेक्टर 16B के ऑबजट कामाख्या विलास तक पहुंचने के हैं दो रास्ते एक रास्ता आता है क्रॉसिंग रबबलिक और शाबेरी के पास से जो लोग क्रॉसिंग रबबलिक से जाते हैं नौईडा डेली बेस पे आपने नोटिस किया होगा जब आप शाबेरी गाओं पहुंचते हैं तो शाबेरी में left hand side पे है modern public school और उसके just साथ में ही है राधा स्वामी सत्संग hall so उन दोनों के बीच से एक रास्ता left में आपका जा रहा है तो आपको उसी road को follow करना है till T point T point से जैसी आप left लेंगे आपको right hand side पे कामाख्या विलास की construction दिख जाएगी दूसरा रास्ता आता है वाया नॉड़ा extension सो चार मूर्ती से जब आप एक मूर्ती पहुंचते हैं एक मूर्ती से लेना है आपको left फिर एक और गोल्चकर आएगा उस गोल्चकर से दुबारा आपको लेना है left और उसी road पर आपको बिल्कुल T point तक जाना है T point से right फिर left आपको सामने ही कामाख्या विलास दिख जाएगा मुझे पता है आप अगर Kingston Green विलास पहुंच जाते हैं तो वहाँ पर आप किसी से भी पूछ लीजे कामाख्या विलास वो आपको guide कर देंगे बट इस वीडियो के अंदर आपको ज़्यादा confusion ना हो इसलिए मैंने पूरा route कवर करा है जो लोग चार मूर्ती से crossing republic जाते हैं ये route है उनके ल और इसी road पर आपको फर्दर आगे बढ़ना है जो लोग crossing republic daily commute करते हैं वो इस route से familiar है because crossing republic या फिर NH24 जाने के लिए ये ही एक route है इस route पर आपको हमेशा जाम बल सकता है reason being left और right hand side पर hardware, nursery और furniture की दुखाने है जैसे ही आपको ये वाली boundary दिखे आप समझ गई है आपको अपनी गाड़ी की रफतार धीरे करने है because इसके बाद आता है एक cut और वहीं से लेना है आपको right left hand side पर एक और landmark है modern public school जैसे ही आप right लेंगे आपको वो दिख जाएगा आपको इसी road के follow करना है until you reach the D point left और right hand side पर आपको चारव तरफ construction दिखेंगी ये basically build up roads है we are almost there this building के पीछे ही आपको कमाख्या विलास की सारी construction दिख जाएगी that's it we have now reached the site of Kamakya विलास कुछ सर्भी मैं आपको लाएगा कर दो दोलबको कर दोंस के लिखेंगी आपको जाएगी कर दोपदा मैं आपको पाटन के ढुपन दोलबस कर दो कर दो कर दो कि ब math इसमें आप देख सकते हैं, इसकी दो रोज अल्रेडी कंप्लीट हो जुकी है, तीसरी और चौती पे काम चल रहा है Let me just give your 360 degree view of the entire site, आपको चारों तरफ सिर्फ low-rise independent flows ही दिखें लिए और इसके just opposite पड़ता है noise extension का sector 16B चली अब मैं आपको इस project के बारे में कुछ बता देता हूँ कामाख्या विलास का जो total project है वो फैला हुआ है 25 एकड में इसमें 3 और 4 BHK के independent विलास आपको मिल जाते हैं यहाँ पर भी जो price range है वो 50 से 70 लाक है और इस video के अंदर जो विला में आपको दिखाऊंगा उसका area है somewhere around 1800 square feet और second floor जो चछत है इसकी वहाँ पर कुछ expandable area भी है आप expandable area के बारे में directly builder से confirm कर सकते हैं कि कितना area है approximately 200 square feet चछत पर भी expandable area है बट वो builder अभी आपको बना कर नहीं देगा अगर आप कुछ extra pay करते हैं तो वो आपको आपके विला के साथ ही उस area को construct करके बढ़े हैं सो सारी information आप directly builder से ले सकते हैं सो चलिए देखते हैं इसका एक sample विला this is the sample विला मैं इसको sample विला नहीं कहूंगा reason being it's an actual विला for the time being they are actually using this as a sample so this is the main entrance enter करते ही left hand side पर है living area और सामने की तरफ है dining area living area के जस्त साथ में यह किच्छन इस विला के अंदर जो जो चीज़े आप देख रहे हैं वो एक्जाक्ली आपको वैसी ही मिलेंगे including the fall ceiling or kitchen candle, complete woodwork including below and above cabinets है लिविंग रूम के अंदर आपको एक चीज और एक्ट्रा मिलेगी दाट इस दी लेटी पैनल ग्राउंड फ्लोर के ऊपर सरफ एक ही कॉमन वाश्रूम है विज अटाच बाथ इंदर अबाइब ऑ्च बाइब तापको एक गपर नूम के लिएर के लिएकर विएक बाइबे आपको एकर बाइब ऑर झाल झाल पर है एक ओपन लबी एरिया और दो बेडरूम विद अटाच वाश्रूम्स इस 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 बेडरूम उपन फर्स फ्लोर इसके अंदर भी जो बेड है वो है किंग साइज बेड और इसकी जो सीलिंग हाई तया किंग साइज बेड होनी के बावजूद आप देखें तो कितनी जादा स्पेसिस में अभी भी जची हुई है इस इटाच वाश्रूम्स बाद एरिया और यह है इसका मास्टर बेडरूम्स दोनों ही बेडरूम्स के अंदर इंपाक्ट पीनों बेडरूम्स के अंदर आपको वाट्रूम्स बन्मीं भी मिलेंगें। अधर वोते से अंदर आपको आपको बीज़ोग्स के अंदर लवेघ्जार्स के लिए अंदर लवेग्स लावी इनग भी जालेश्यवी जाल्वेश्ण। this is the washroom of the master bedroom and in fact all three washroom has anti-skate tiles now let's go to the second floor, second floor has got some expandable area which you can confirm from the builder and this is the view from the top floor, you have to look at the 4th floor, the construction is running and on the 4th floor you can see low rise independent floors, the building is a cluster that is the Noida extension sector 16, where there are super tech eco village 2, Panchil, Grieve and Ajnara home all right guys that's it for the day i hope you enjoyed the preview of sample villa in this video in the next episode i will show you the same project in the Noida extension where you can see independent housing and that will be the third and final episode this is the third and final episode, after the end of this series i will show you the other which i will show you the other independent villas project but it will be the reputed builders which i will show you the new coming builders here the price range was 50-70 lakhs but the price range was somewhere around 90 lakhs and it goes beyond 1.5 CR one thing guys while going through my analysis report i noticed that 90 to 95 percent of viewers who watch my videos are actually not my subscribers as a queue guys you know that i'm here for a goal and that goal is the silver play button or us silver play button go achieve करने के लिए जो नंबर होने चाहिए वो है 100K subscriber and that is only possible when you click on the subscriber button it's a kind of achievement और इसका एक और मतलब ये भी होता है कि आपको इतने लोग सुनते हैं आपकी आवाज में इतना दम है कि आपके इतने followers हैं so guys i'm here to achieve that goal money is not a problem for me YouTube मेरा just a passion है और एक और चीज़ आप जब भी किसी काम को करते हैं जैसे मैं अभी एक startup idea पर काम कर रहा हूँ so उसके लिए initial capital तो लगती ही लगती है बट आपको कुछ time भी देना परता है same is the case with YouTube YouTube बहुत सारे लोग join करते हैं just for making money यहाँ पर मैं उनको बता दू जब भी आप कोई चीज पैसे के लिए start करते हैं वो कभी भी successful नहीं हो पाती है but जब आपका idea successful हो जाता है पैसा actually में एक bypass product बन जाता है so मैं आपको यह इसलिए बता रहा हूं because I used to run a small business to business magazine वो था मेरा पहला business और जिसको मैंने आगे बेचा उसके बाद now I'm working on my second business venture so उसके बारे मैं मैं आपको आने वाली videos में बताऊंगा with that being said I'm gonna wrap up this video right now if you enjoyed this video please give it a thumbs up and make sure you click on that subscribe button I'll see you guys in next video with a new topic and new place till then take care and goodbye